नमस्कार दोस्तों दैनिक भासकर न्यूज पेपर में एक न्यूज कटिंग छपी है उसके बारे में आपको बताना है जो स्कोलर्शिप के विश्य में है अब 60% अंक वाले में धावी छात्रों को भी मिलेगी स्कोलर्शिप जो स्कोलर्शिप है जो स्कोलर्शिप के पर्सेंटेज का क्राइटेरिया है उसके बारे में नई अपडेट है जो नई नीती बनी है दोहजार 21-21 के विद्यार्थियों के लिए जो स्कोल्शिप है ये डुक्टर अम बेड़कर मेधावी चात्र विर्टी योजना उसमें जो है थोड़े बहुत चेंजिस किये गए हैं इन्हें मिलेगा योजना का लाब अनसूची जाती स्सी एस्टी घुमन्तू अर्द घुमन्तू टपरिवास जाती के मेधावी चात्रों को लाब दिया जा रहा है सहरी मेधावीयों के लिए अलग और ग्रामिन मेधावीयों के लिए अलग क्राइटेरिया तै किया गया है मतलों जो शहर के बक्चे हैं उनकी परसेंटेज थोड़ी जादा और मतलों गाउवाले थोड़ा मतलों उनकी परसेंटेज कम रखी गई है हलांकि आवेदन सभी को 30 अक्तूबर तक करना है जो 30 अक्तूबर है लाज्ट डेट है वो स्कोलर्शिप के जो फोम है वो भरने की इस तरह से मिलेगी सहयता चात्रों के अभिवागुकों की वार्शिका है चार लाग से अधिक नहीं होने चाहिए जो फैमिली इंकम है एक साल की जो इंकम है मतलब इंकम का सर्टिफिकेट लगेगा आपका तो उसमें जो इंकम है वो चार लाग से आपकी कम होने चाहिए एन्वल इंकम साल की इंकम कोलिज में है गौर्वर्मेंट है या सरकारी है यह स्कोलरिशिप सबी को मिलेगी तो इसमें जो है बताया गया है कि 10th में अगर कोई बच्चा गाउं से है तो उसके 10th में 60% मार्क्स होने जाए और 10th वाले बच्चे के जो शहर में रहता है उसके 70% होने जाए और इसे के सहर में रहता है और प्लस्टू का बच्चा है उसके 40% मार्क्स होने चाहिए बीए वाले के 60% ग्रामिन के लिए और 65 है शहरी के लिए कि जो ओनलाइन आवेदन करने के बाद आपको हार्ड कोपी मिलती है जो प्रिंट आउट निकलता है उसको जमा करवाने की मतला अब कोई जरूरत नहीं है सितंबर में आवेदन शुरू हो चुके हैं अंतिमति थी आपको मैंने पहले बिदाई है में 30 अक्तूबर है और जो बीसी है 146 सें और 25 18 में 10 में 20 oh 9 ओर 20 आप अनिवारीय है 9 slower की बच्चों के लिए 30 पर्शेंट माक्स का होना अनुवारिय यह का जिक्र श्रक्राज्य है स्केशलिटाबे दसमी में मिलेगी इन्हें मिलती है यहां प्रोथषाहन रासी हैं। टैन्थ वाले बच्चों मिलेंगे आठ हजार रुपए जोकोप के रूप में और प्लस टू वाले बच्चों को मिलेंगे आठ से नो होजार रुपे बीए पास को मिलेंगी नो से बारा के बीच में ठीक है ये क्राइटेरिया जो है वो रखा है सरकार ने अभी थोड़ी चेंजिस की है तो ये आपको अपडेट देनी थी अगर आपको नूज अच्छी लगी हो तो लाइक कर दिना और चैनल को सस्क्राइब कर दिना धन्यवाद जय हिंद जय